दिक्कत? हेलो बच्चों, good evening, very very good evening, welcome to PVR study. Class का शेड्यूल आप स्क्रीन पर एक मिनट के लिए देख लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आपको पता है कि इस समय आप लोग कक्षा नौ की NCERT mathematics चैप्टर थर्टीन पढ़ रहे हैं, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम ना, ऐसा कुछ चैप्टर है ना। तो इसमें आपने कहाँ तक पढ़ लिया है? थ्री क्वेश्चन तक हमें लगता है हो चुका थर्टीन पॉइंट फाइव का ना। और फोर नंबर क्वेश्चन बहुत ही आसान है, एकदम सिंपल सा है, लल्लू लाल जैसा है, आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा है, इसको तो आप कर ही ले जाएंगे, है ना। अब आते हैं भाई नंबर फाइव की बारी, तो नंबर फाइव हम लोग कर लेते हैं। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन को मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान से देखिएगा, class ninth NCERT mathematics, Hindi में नीचे दिख रहा है, देख लीजिए क्या लिखा, पढ़ लीजिए। कह रहा the capacity of cuboidal tank is fifty thousand, मतलब पचास हजार लीटर ऑफ वाटर, यानी एक घनाभ आकार की पानी की टंकी है जिसकी क्षमता पचास हजार लीटर है, मतलब उस टंकी में पचास हजार लीटर पानी आ सकता है, भरा जा सकता है। Find the width of the tank if its length and depth are respectively 2.5 metre and 10 metre. इनका कहने का ये मतलब है कि यदि उसकी चौड़ाई और लंबाई, यानी उसकी चौड़ाई 2.5 मीटर है और लंबाई 10 मीटर है, तो उसकी जो सॉरी उसकी विड्थ फाइंड करनी है, मतलब आपको बी निकालना है कुल मिलाकर के, समझ रहे हो, चौड़ाई निकालनी है आपको। आ, उसकी क्या क्या दिया गया है, लेंथ एंड डेप्थ, उसकी लंबाई दी गई है और हमें लगता है इसमें ऊंचाई भी दी गई है, है ना, यही दिया गया है। चलिए लिख लेते हैं, लिखिए, दिया है गिवन, गिवन, गिवन आपने लिख लिया, दिया है, हो गया। अब देखो क्या करना है भैया, चूंकि इसमें जो वॉल्यूम दिया गया वो लीटर में दिया गया है, हाँ, और हम इसमें क्या करेंगे, अगर नीचे देखो तो यहाँ पर ये भी आपको पता है, उसे दिया तो नहीं गया फिलहाल, कि एक हज़ार जो मीटर स्क्वायर बराबर एक लीटर होता है, ऐसे कुछ होता है ना, हाँ। तो इसको हम मीटर स्क्वायर में पहले चेंज कर लेंगे वॉल्यूम को, तब भी समझ में आएगा, ठीक है। मीटर स्क्वायर में चेंज कर लेंगे तब आपका इसका यूज किया जा सकता है। तो नीचे यहाँ पे लिखिए, लिख लीजिए, चूंकि one thousand litre equal one metre square, ये आप सबको पता है, इसलिए पचास हज़ार लीटर इक्वल ये पचास हज़ार बटे एक हज़ार, तीन जीरो से तीन जीरो फाइनल कर दीजिए, बराबर पचास मीटर स्क्वायर। यानी जो वॉल्यूम आ गया भैया आपका वो कितना आ गया, V equal five zero fifty metre square. Okay, ये क्या आ गया, वॉल्यूम आ गया। अब आप इसका यूज कर सकते हो। अब आप सूत्र लगा दो कि टंकी का आयतन बराबर वॉल्यूम ऑफ द टैंक, लिखो वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइडल टैंक, लिख लो वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइडल टैंक, स्पेलिंग तो सही है ना, हिंदी में लिख लीजिए, घनाभ आकार टंकी का आयतन बराबर, हिंदी वाले लिख लो भैया, घनाभ आकार टंकी का आयतन बराबर एल गुणे बी गुणे एच, यही होता है ना, होता है ही। तो जो टैंक का आयतन है वो अभी अभी मैंने निकाला, पचास आया है, एल मतलब टू पॉइंट फाइव, बी दिया है नहीं है, एच दस दिया है, कुछ ऐसे हैं। बोलो अब क्या करना है, हल कर लेना, कर लो, बहुत अच्छा सिंपल सा है। क्वेश्चन स्क्रीन से हटा दीजिए और फिर फट से हम लोग इसका सोल्यूशन कर लेते हैं। आ जाओ, देखो बी को उधर रहने दे, बाकी चीज़ों इधर ले आएंगे, तो ये हो जाएगा पचास, इधर गुणा में है सब आके भाग में हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव इंटू टेन बराबर बी, ठीक है। जीरो से जीरो काट दो, ऊपर पाँच बचेगा, देखो नीचे ढाई बच रहा है, नीचे ढाई बच रहा है, ऊपर पाँच बच रहा है, ढाई दूना पाँच ना, लेकिन कम समझ में आएगा, कोई बात नहीं है। इसे पचास बटा पच्चीस लिख सकता हूँ क्योंकि मैंने यहाँ से दशमलव हटा के ऊपर एक जीरो बढ़ा दिया, ओके। अब क्या करेंगे, या फिर इसे डायरेक्ट गुणा भी कर सकते थे आप, ढाई में दस से कर लेते थे पच्चीस, वैसे भी हो जाता, आप तो काट सकते हो ना, यानी दो बराबर बी या बी बराबर दो मीटर, ये क्या आ गया, इसकी ब्रीथ आ गई, मतलब चौड़ाई आ गई जो भी था, ठीक है। हो गया आंसर कंप्लीट फाइनल। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सोल्यूशन आपका कंप्लीट हो चुका है। अगर किसी को कोई डाउट है तो बोलो, स्क्रीनशॉट बहुत जल्दी कर लीजिए। Class ninth NCERT mathematics exercise thirteen point five question number five, done. Next question की तरफ आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी फास्ट। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ये प्रश्न हिंदी लैंग्वेज में नीचे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं इसको इंग्लिश में पढ़ूंगा। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ध्यान से सुने, हिंदी वाले ध्यान से स्क्रीन पर देख लें। कह रहा है कि a village having a population of four thousand require one fifty litre of water per head per day, यानी एक गांव जिसकी जनसंख्या चार हज़ार है को प्रतिदिन प्रति व्यक्ति एक सौ पचास लीटर पानी की जरूरत होती है, आवश्यकता होती है, ठीक है। कह रहा है it has a tank of measuring twenty metre into fifteen metre into six metre, मतलब वहाँ पे एक टैंक भी है जो कि बीस मीटर एक प्रकार से लंबा है, पंद्रह मीटर चौड़ा है और छः मीटर ऊंचा ऊंचा है, ऐसा कुछ है। तो कह रहा है कि for how many days will the water of this tank last, यानी इसमें जो पानी है वो कितने दिन चलेगा। सीधा सीधा ये समझ लो मोटा मोटा कि एक टंकी है, उसमें जो उसकी बनावट है वो दिया गया है, ठीक है। बीस मीटर लंबी है एक प्रकार से, पंद्रह मीटर चौड़ी है और छः मीटर ऊंची ऐसा कुछ है, ठीक है। और उसमें पानी भरा गया है, तो कह रहा है कितना दिन चलेगा, जबकि एक व्यक्ति डेढ़ सौ लीटर पानी हर दिन यूज करता है, चाहे वो धोता नहाता है बहाता है कुछ भी करता है। लिखिए पहले दिया है, दिया है गांव की कुल जनसंख्या बराबर, इंग्लिश वाले लिखेंगे population of village equal four thousand. नीचे क्या और क्या दिया है, a day consumption per head equal one fifty litre, या फिर आगे हिंदी में लिख लो, प्रति व्यक्ति द्वारा पानी की खपत कितना, 150 लीटर। जो दिया था मैंने लिख लिया, अब इसे आप इंग्लिश में सुन लीजिए चाहे तो, ठीक है। आ, लिखा आपने, हिंदी में देख लीजिए। इंग्लिश में मैंने क्या बोला, पॉपुलेशन ऑफ विलेज लिख लो four thousand, a day consumption per head equal one fifty litre, फिर नीचे लिखो a day consumption by village equal one fifty into four thousand, यानी यहाँ पे आप देख रहे हो कितना लीटर आ गया ये, पाँच जीरो मतलब छः लाख लीटर प्रतिदिन गाँव में पानी लग रहा है। ओके, ये दिया है। देखो इसको हम अब मीटर स्क्वायर में चेंज कर लेंगे, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर वॉल्यूम निकालना होगा। हम सभी जानते हैं कि एक हज़ार लीटर इक्वल वन मीटर स्क्वायर होता है, तो इसलिए आपका ये छः लाख लीटर, पाँच जीरो है ना यहाँ पे, हाँ, लीटर इक्वल कितना हो जाएगा, ये छः लाख बटा एक हज़ार, एक हज़ार होगा तो तीन जीरो कट जाएगा, बराबर छः सौ मीटर स्क्वायर। ओके, कोई डाउट? सॉरी स्क्वायर नहीं होगा, क्यूब होगा यार, यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा मिस्टेक हुआ, ये क्यूब होता है, स्क्वायर नहीं होता है, ठीक है। लिख लो जल्दी से फट से। अब बस सिंपल सा है, कह रहा है कि जो ये पानी की टंकी होगी इस माप वाली जो दिया गया इसकी कुछ स्पेशल विशेषताएं, वो कितना दिन चलेगा। हो गया। अब आगे लिखो, आप आगे लिखो, आ, पानी का टंकी पर्याप्त होगा। मैं बोल दूं, कहो तो इंग्लिश में बोल दूं। देखो सीधी सी बात है, जैसे अगर मैं कहूँ कि इस डिब्बा में दस लीटर पानी है और दस लीटर पानी कितना दिन चलेगा, अगर मैं एक एक लीटर पानी यूज करूँगा तो दस लीटर पानी दस दिन चलेगा ना, बोलो सही है ना। यानी हमारे पास दस लीटर पानी है, अगर हम एक एक लीटर प्रतिदिन यूज करेंगे तो दस दिन चलेगा। तो वैसे सिंपल में ये भी है, जितना पानी है टंकी में वो कितना यूज हो रहा है हर दिन, उसी हिसाब से उतना दिन चलेगा। तो पानी की टंकी का आयतन बटे कुल खपत, यानी volume of tank and total consumption of water, लिख लो इंग्लिश में चाहे तो, volume of tank upon total consumption of water. तो टैंक का वॉल्यूम निकाल लो आप, uh, क्या क्या होगा, अरे भाई जो दिया रहता है आपका वॉल्यूम का क्या होता है, एल गुणे बी गुणे एच, देखो उसमें दिया भी तो है, टंकी में दिया है ना, एल बी एच सब दिया है, लिखो। और खपत कितना आई है आपको पता है ना, कंजम्पशन ये आया है 600 मीटर क्यूब ना। तो आयतन निकाल लीजिए, इसका एल जो है ट्वेंटी दिया था, बी फिफ्टीन दिया था, एच जो है वो सिक्स दिया था, और ये कंजम्पशन सिक्स हंड्रेड है। जीरो से जीरो काट दो एक, दो से इसको काट दो तीस हो जाएगा, इसको काट दो भैया पंद्रह दूना, इसको दो से काट दो तीन, बराबर आएगा तीन दिन। यानी जो पानी है वो अगर इतना ज़्यादा यूज होगा तो तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा।
ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, लिख लो। बच्चों आपसे एक निवेदन है, आप भारत के एक नई पीढ़ी हैं, एक प्रकार से आप भविष्य हैं भारत के, तो पानी बचाना सीखें, क्योंकि इस देश में पानी तो बहुत सारा है, पूरी दुनिया में पानी ज़्यादा से ज़्यादा है, धरती मतलब स्थल कम है, पानी ज़्यादा है, लेकिन वो पानी पीने के लिए कभी भी उपयोगी नहीं है। जैसे नालों में भरा है, महासागरों में भरा है, झीलों में भरा है, तो आदमी कहते हैं ना समुद्र में होते हुए भी पीने वाले पानी के लिए मर जाता है। तो याद रखिए पीने वाला पानी बहुत कम मात्रा में उपलब्ध है, इसलिए उसको अवश्य सेव करें। अभी तक 2.71% पीने का पानी था। आपने देखा होगा अगर शहरों से या दिल्ली में, मुंबई में, चेन्नई में पानी के लिए बड़े-बड़े लाइनें लगती हैं, पानी पीने को नहीं मिलता है। बोतलों में बीस-बीस रुपए, पच्चीस-पच्चीस रुपए का पानी बिक रहा है। अगर ऐसे रहा तो आने वाली जो पीढ़ियां हैं ना, उन्हें पीने को पानी नहीं मिलेगा, ठीक है, पीने को पानी नहीं मिलेगा। इसलिए सेव करिए। टोटी चला करके जो लोग मंजन करते हैं या फिर नल को ओपन कर दिया, चले गए तौलिया और गमछा कपड़ा लाने अपने रूम में, घर में, कुछ भी करते हैं। कुछ लोग पानी जैसे जहाँ रेगुलर शेड्यूल से आता है वो लोग क्या करते हैं, रात में टोटी खोल देते हैं, सुबह उठेंगे 10 बजे सो करके, पानी 4 बजे आ जाता, बहता रहता है। तो ऐसा ना करें, अगर कोई कर रहा है उसे रोकें टोकें। कुछ लोग गाड़ी वाड़ी धुलते हैं, पाइप लगा देते हैं, दो-दो घंटा बहता रहता है, उनको भी रोकें, समझाएं, समझ रहे हैं ना। तो फिलहाल आज की क्लास में इतना ही। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कुछ भी डाउट है तो बोलिए। अगली क्लास में मिलेंगे और आपका अगले क्वेश्चन होंगे। बहुत बहुत थैंक यू। क्लास को शेयर जरूर करें बच्चों, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को फायदा मिल सके। और हाँ, क्लास का टाइम देख लो, ये तो आपको पता ही है, सूचना जो स्क्रीन पे दिख रही है सब जानते हो। हम्म, चैनल बदल गया आपका, अगर आप अभी देख रहे हैं कहीं और तो आप इस पे चले जाएं तुरंत। 25 जून से इस पे शुरू हो चुकी है। यूट्यूब की जितनी फ्री क्लासें हैं उसका टाइम आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, आप इसे ध्यान से देखिए। इसमें ऊपर की जो 9th 10th की क्लासें हैं वो PVR study 3.0 channel पे चलती हैं। बाकी जो नीचे की दो क्लास है वो PVR study Allahabad channel पे चलती है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। आप सभी को दिल से बहुत बहुत थैंक यू। उम्मीद है आप अगली क्लास में जरूर आएंगे।